नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल important MCQ by Sandeep में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम deled 2017 बैच, 2018 बैच और 2019 बैच के लिए अति महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। दोस्तों, आज PNP ने एक लेटर जारी किया है जो आपके परीक्षा के रिजल्ट से संबंधित है। दोस्तों, यहाँ पर यह भी बताया गया है कि किस दिन आपका रिजल्ट आ सकता है। दोस्तों, इस वीडियो में यही चर्चा करेंगे क्योंकि जो आज PNP ने लेटर जारी किया है वो deled 17 बैच, 18 बैच और 19 बैच के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो देखते हैं इस लेटर में क्या दिया हुआ है। इस लेटर के माध्यम से हम ये भी डिसाइड कर पाएंगे कि आपका जो रिजल्ट है वो कब घोषित होगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक निवेदन है, अगर आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE करके घंटे का निशान जरूर दबा लें ताकि ऐसे ही videos का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। शुरू करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर प्रेषक ऊपर लिखा हुआ है सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज, और ये भेजा किसको गया है? समस्त प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान यानी डाइट के सारे जनपद के डाइट प्राचार्यों को भेजा गया है और पूरे प्रदेश के समस्त निजी डीएलएड कॉलेजों को ये भेजा गया है। यहाँ पर क्या इसका विषय है ये देख लीजिए। बीटीसी प्रशिक्षण 2013, सेवारत मृतक आश्रित बीटीसी 2014, बीटीसी 2015, डीएलएड प्रशिक्षण 2017 प्रथम, द्वितीय, तृतीय व चतुर्थ अवशेष व अनुत्तीर्ण, डीएलएड प्रशिक्षण 2018 प्रथम, द्वितीय, तृतीय अवशेष व अनुत्तीर्ण व चतुर्थ सेमेस्टर तथा डीएलएड प्रशिक्षण 2019 द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षा वर्ष 2020 के अतिरिक्त आंतरिक मूल्यांकन अंक ऑनलाइन पूरित कर प्रिंट आउट प्रेषण के संबंध में, यानी आपकी जो इंटरनल जो वाइवा होता है, प्रैक्टिकल होता है, उसके अंक भेजने हैं PNP को। ये किसको लेटर गया है? डाइट को गया है और जितने भी निजी डीएलएड कॉलेज हैं उन सभी को ये लेटर भेजा गया है कि जो भी आपने इंटरनल वाइवा या प्रैक्टिकल कराया है उसके अंक आप ऑनलाइन के माध्यम से हमें प्रेषित करें। यहाँ पर क्या पूरा विषय दे रखा है, पूरा लेटर क्या है, यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है कि जितने भी बैचेस चल रहे हैं उनको क्या किया गया था, आंतरिक मूल्यांकन के अंक दिनांक 28/10/2020 तक पूरित किए जाने के निर्देश दिए गए थे, परंतु कतिपय जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों द्वारा अवगत कराया गया कि डीएलएड प्रशिक्षुओं के इंटर्नशिप पूर्ण न होने के कारण आंतरिक मूल्यांकन पूरित किए जाने हेतु समय वृद्धि किए जाने का अनुरोध किया गया था। उक्त के आलोक में आंतरिक मूल्यांकन के अंक पूरित किए जाने हेतु पुनः वेबसाइट खोली जा रही है। समस्त प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान एवं जिला समस्त निजी डीएलएड प्रशिक्षण संस्थानों द्वारा दिनांक 19 बीस 2020 से 26 बारह 2020 तक पूरित किए जाएंगे तथा जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान द्वारा 20 बारह 2020 से 27 बारह 2020 तक अप्रूव किए जाएंगे। उक्त निर्धारित तिथि के उपरांत किसी भी परिस्थिति में कोई अतिरिक्त समय देय नहीं होगा। ऑनलाइन माध्यम के अतिरिक्त किसी भी परिस्थिति में ऑफलाइन आंतरिक मूल्यांकन के अंक स्वीकार नहीं किए जाएंगे। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि डीएलएड प्रशिक्षुओं के आंतरिक मूल्यांकन के अंक समय के अंतर्गत पूरित करना सुनिश्चित करें। यानी PNP ने आदेश दिया है समस्त डाइट प्राचार्यों को और निजी डीएलएड कॉलेजों को कि जो भी आपके इंटरनल के अंक हैं उनको तुरंत ऑनलाइन भेजा जाए। यहाँ पर तारीख भी डिसाइड कर दी गई है कि 19 तारीख से 26 तारीख तक ये अंक भेज दिए जाएं और यहाँ पर क्या होगा, 20 से लेकर 27 तारीख तक जो डाइट होगी वो उन अंकों को अप्रूव करेगी। तो यहाँ पर ये चीज़ क्लियर हो गई कि मान के चलिए कि आपके 27 तारीख तक जितनी भी परीक्षाएं अभी तक हो चुकी हैं उनके 27 तारीख तक ऑनलाइन अंक यानी जो इंटरनल वाले आपके मार्क्स हैं वो अपलोड कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि अगर 27 तारीख तक इंटरनल के अंक अपलोड कर दिए जाएंगे तो हम निश्चित तौर पर ये कह सकते हैं कि जो आपका रिज़ल्ट है वो जनवरी के फर्स्ट वीक में आने की पूरी पूरी संभावना है। और दोस्तों, अगर आपका रिज़ल्ट आ गया, जो लोग डीएलएड सेकंड सेमेस्टर पूरा कर लेंगे UPTET में वही लोग प्रतिभाग कर पाएंगे। ये भी चीज़ क्लियर कर लीजिए कि अगर आपको UPTET में प्रतिभाग करना है और अपना रिज़ल्ट मान्य करवाना है तो ये आपका डीएलएड सेकंड सेमेस्टर का जो रिज़ल्ट है वो घोषित हो चुका हो तभी आप UPTET में आवेदन करें, तभी आपका जो रिज़ल्ट होगा वो मान्य होगा। जब UPTET का रिज़ल्ट मान्य हो जाएगा फिर आगे आप second, third semester, fourth semester जो भी परीक्षा देनी है उस परीक्षा को देने के बाद आप शिक्षक भर्ती में बैठ सकेंगे। तो यहाँ पर ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि आपको डीएलएड जो भी परीक्षा आपने दी है, चाहे आप 17 बैच के अभ्यर्थी हों, चाहे आप 18 बैच के हों और चाहे आप 19 बैच के अभ्यर्थी हों, अगर आपने डीएलएड की परीक्षा दी है तो आपका जो रिज़ल्ट है वो जनवरी के प्रथम सप्ताह में घोषित कर दिया जाएगा। उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आपको यूज़फुल लगी होगी, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और किसी भी समस्या के या सुझाव के लिए नीचे हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबाएं, ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाले videos, डीएलएड के videos और UPTET सुपर टेट के कोर्स के videos आपको लगातार मिलता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।